शुक्रवार रात आई विनाशकारी प्रकृतिक आपदा से नेपाल उब्रा भी नहीं था कि एक बार फिर नेपाल की धर्ती भुकम के जटकों से काप उठी कुछ सेकिंड के लिए धर्ती हिली लोगों में भेयानक चीक पुकार मच गई ऐसी अफरतवरी मची कि सब गलियों में निकल आए कहीं बिल्डिंग ना गिर जाए इस तर से अपना अपना सिर बचाने की जुगत करने लगे भुकम के जटकों की गवाही देती ये तस्वीरे डरा रही हैं रईवार सुभा सुभा नेपाल से लेकर अफगानिस्तान तक धर्ती हिल गई हालाकि इस भुकम का असर भारत में महसूस नहीं किया गया लेकिन नेपाल में लोग भुकम की वज़े से दहशत में आ गए नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलोजी की जानकारी के मुताबिक नेपाल में इस भुकम की तीवरता 3.6 मापी गई जबकि अफगानिस्तान में 4.5 तीवरता का भुकम पाया जिसमें अब तक 150 से जादा लोग अपनी जान गवा चुके हैं जबकि 375 के करीब लोग घायल हैं जिनका इलाज चल रहा है अभी भी वहां राहत और बचाव का काम जारी है भुकम का सबसे जादा असर नेपाल के जाजर कोट जिले में हुआ पिछले महीने भी नेपाल में कई बार भुकम के जटके महसूस किये गए थे एक के बाद एक नेपाल की धर्दी का कापना लोगों को डरा रहा है